दोस्तों वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें। दोस्तों आपकी प्यार और सपोर्ट की हमें बहुत ही जरूरत है। हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका जियो न्यूज़ पे। दोस्तों इस वीडियो में आपको देखने को मिलेंगे सभी बड़ी खबरें मुख्य समाचार today breaking news के रूप में। तो दोस्तों यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद घंटी बटन को जरूर से दबा दें ताकि हम जो भी वीडियो डालें आप तक पहुंचती रहे। तो दोस्तों शुरू करते हैं आज की सबसे बड़ी खबर के रूप में। तो दोस्तों आज की सबसे बड़ी खबर है, दोस्तों वीडियो को एक लाइक जरूर करें। दोस्तों मायावती ने अपने करीबी नेता को पार्टी से निकाला, एग्जिट पोल के बाद उठाया बड़ा कदम। जी हाँ दोस्तों, बहुजन समाजवादी पार्टी सुप्रीमो मायावती ने एग्जिट पोल नतीजों के बाद बड़ा कदम उठाते हुए अपने पार्टी के अपने करीबी नेता के खिलाफ कार्रवाई की है। मायावती ने विधायक रामवीर उपाध्याय को पार्टी से निलंबित कर दिया है। रामवीर उपाध्याय पर लोकसभा चुनाव में विरोधी पार्टी गतिविधियों को देखते हुए यह कदम उठाया गया है। बसपा महासचिव मेवालाल गौतम की तरफ से रामवीर उपाध्याय को लिखे निलंबन पत्र में कहा गया है कि लोकसभा चुनाव में रामवीर ने आगरा, फतेहपुर सीकरी और अलीगढ़ लोकसभा क्षेत्र से अलग-अलग अपनी सीटों पर बसपा प्रत्याशियों का विरोध किया। रामवीर का आरोप लगाया है कि उन्होंने लोकसभा चुनाव में विरोधी दलों के प्रत्याशियों का समर्थन किया। पार्टी ने इसे अनुशासनहीनता मानते हुए तत्काल प्रभाव से रामवीर को पार्टी से निकाल दिया। बसपा ने रामवीर को पार्टी के मुख्य सचेतक के पद से भी हटा दिया है और कहा है कि वह भविष्य में पार्टी में किसी भी कार्यक्रम में भाग नहीं लेंगे और न ही उन्हें बुलाया जाएगा। जी हाँ दोस्तों, अगली बड़ी खबर है। दोस्तों वीडियो को पूरा देखिए क्योंकि दोस्तों यह जानना आपके लिए बहुत ही जरूरी है कि आखिर मतगणना ईवीएम और वीवीपैट से कैसे निकलते हैं चुनावी नतीजे। जी हाँ दोस्तों, दुनिया के सबसे बड़े लोकतंत्र में हार जीत का परिणाम 23 मई को आ रहा है। इसी दिन वोटों की गिनती के साथ ही फैसला हो जाएगा कि कौन सी पार्टी सरकार बना रही है। ईवीएम से हो रही है इस चुनाव में मतगणना किस तरीके से होगी। जी हाँ दोस्तों, वीडियो के साथ बन रहे। दोस्तों ईवीएम के साथ वीवीपैट जोड़ा गया है और पर्चियों का मिलान भी होना है। इस चुनाव में यह व्यवस्था पहली बार लागू हो रहा है। इस प्रक्रिया के अनुसार सबसे पहले ईवीएम और सी वोटर मतलब कि कंट्रोल यूनिट के रिजल्ट बटन के वोट की गणना होगा। आपको बता दें कि उसके बाद 5 वीवीपैट के परिणाम के कंट्रोल यूनिट से मिले आंकड़ों को मिलाया जाएगा। पीपल होल ब्लॉक की पर्चियों के साथ संख्या से ही वोटों की संख्या पर मिलान होगा। ये वही पर्चियां हैं जो आपको वोट डालते समय ईवीएम में दाईं तरफ से निकली दिखाई दे, दी गई थी। इस पर्ची को गणना भी वोटों की गिनती के साथ होती है। पिछली बार ईवीएम को लेकर के विवाद हुआ था, मामला सुप्रीम कोर्ट तक पहुंच गया और कोर्ट के निर्णय के बाद पहली बार 5 वीवीपैटों का वोटों की गिनती से इस्तेमाल हो रहा है। इसमें से वोटों की गिनती में किसी भी प्रकार की हेराफेरी की गुंजाइश पूरी तरीके से खत्म हो जाती है। यह जान लेना बहुत ही जरूरी है कि किस तरीके से वोटिंग मशीन ईवीएम में कैद आपका वोट पूरी तरीके से सुरक्षित है। मतदान के बाद स्ट्रॉन्ग रूम में रखे ईवीएम मतगणना के दिन ही निकाले जाएंगे, फिर मतगणना केंद्र के पर शुरू होगी वोटों की गिनती। जी हां दोस्तों, सुबह 8 बजे से लोकसभा की कुल 543 सीटों पर वोटों की गिनती शुरू होगी। इसमें से आधे घंटे की रुझान आने शुरू हो जाते हैं।
यह रिटर्निंग ऑफिसर के अलावा कुछ खड़े प्रत्याशी, इलेक्टर एजेंट और कंट्रोलिंग एजेंट भी रहते हैं। ऑफिशियल कैमरे में इसकी वीडियोग्राफी भी होती है। सबसे पहले मतगणना केंद्र पर पोस्टल बैलेट गिने जाते हैं। Postal ballot services voter election के इंप्लाई होते हैं। इसके आधे घंटे के बाद ईवीएम खुलना शुरू होता है। पोस्टल बैलेट भी अब ईवीएम के साथ काउंटिंग टेबल पर पहुंच जाते हैं। ध्यान रखें कि एक बार के अधिकतम चौदह वीवीपैटों की गिनती की जाती है। मतगणना केंद्र पर तैनात पर्यवेक्षक की मुख्य ड्यूटी भी अब यही शुरू होती है। वह पहले ईवीएम की सुरक्षा जांच करते हैं। वे इस बात की पुष्टि करते हैं कि कहीं मशीन में कोई छेड़खानी तो नहीं की गई है। बटन दबाकर के वोट की गणना करने पर काम आधिकारिक ही करते हैं। जी हाँ दोस्तों, इसके बाद ईवीएम का कंट्रोल यूनिट का रिजल्ट बटन दबाने तक ही कुछ वोटों पर पता चल जाता है। साथ ही यह भी पता चल जाता है कि किस प्रत्याशी को कितने वोट मिले और वोटों की गिनती का मिलान पांचों पर्चों वीवीपैटों के लिए रिटर्निंग ऑफिसर को भेज दिया जाता है। जी हां दोस्तों, अगली बड़ी खबर है, नई भारतीय सरकार को लेने होंगे विदेशी नीति संबंधित अहम फैसले। जी हां दोस्तों, भारत में 23 मई को लोकसभा चुनाव परिणाम की घोषणा होने के बाद गठित होने वाली सरकार की विदेश नीति के संबंध में खास करके आर्थिक क्षेत्र में अहम फैसले लेने होंगे। यह मानना होगा कि अमेरिका के प्रख्यात भारतीय वैज्ञानिकों का विदेशी संबंधों पर परिषद की सदस्यता एलिसा आर्सना ने कहा है कि अगली सरकार किसी की भी बने, एक बात तय है कि भारत को विदेश नीति से संबंध में खास करके आर्थिक क्षेत्र में अहम फैसले लेने होंगे। जी हाँ दोस्तों, item the has come India is the making its plane in the world पुस्तक की लेखिका और पूर्ववर्ती ओबामा प्रशासन में सेवा दे चुकी आर्यन ने कहा है कि हालांकि हर सरकार में भारत और अमेरिका के संबंधों में रक्षा क्षेत्र में प्रगति हुई, लेकिन व्यापार और आर्थिक मोर्चे पर तनाव बढ़ा है। Carnegie Endowment for International Peace के कार्यकर्ता एस्ले टेनिस ने अपने lab Stern अपेली foreign policy challenges for the national Indian government में कहा है कि एग्जिट पोल में प्रधानमंत्री मोदी को दोबारा चुने जाने का पूर्वानुमान लगाया है। उन्होंने भारत में ही नहीं बल्कि उससे आगे भी गंभीर बाह्य चुनौतियों का सामना करना होगा। आपको बता दें कि टेनिस ने कहा है कि यदि भारत को आगामी दशकों में बड़ी ताकत बनने की महत्वाकांक्षाओं को पूरा करना होगा तो अगली सरकार को घरेलू स्तर पर आर्थिक सुधार तेज करनी, भारत की संस्थाओं को मजबूत करना होगा, उसके संवैधानिक चरित्र को बचाकर रखना होगा और देश के आंतरिक सामंजस्य को बरकरार रखना होगा। ये सभी हालिया वर्षों में बुरी तरीके से संकट कर रहे हैं। George Hopkins School of Advance International Study में एसोसिएशन प्रोफेसर जेसुआ वाइट्स ने कहा है कि अगली सरकार के लिए सबसे अहम काम आर्थिक सुधार होंगे। न्यू अमेरिका थिंक टैंक के एक वरिष्ठ सदस्य अनिल गोयल ने कहा है कि सत्ता के में कोई भी आए उसे व्यापारिक संबंधों समेत विदेशी नीति संबंधित कई चुनौतियों का सामना करना होगा जो जटिल होती जा रही है। हाँ दोस्तों, अगली बड़ी खबर है, पाकिस्तान में भी महागठबंधन, इफ्तार दावत में बिलावल भुट्टो से मिलने पहुंची मरियम नवाज। जी हाँ दोस्तों, पाकिस्तान की राजनीति में भी इन दिनों दिलचस्प कार्यक्रम देखने को मिल रहे हैं। सालों तक एक दूसरे के खिलाफ रहे, अब दल एक दूसरे के पास आ रहे हैं।
ताज़ा कार्यक्रम में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के नेता मरियम नवाज एकजुट दिखते हुए पाकिस्तान पीपुल पार्टी के अध्यक्ष बिलावल भुट्टो से मुलाकात की। रिपोर्ट के मुताबिक मरियम को बिलावल द्वारा इस्लामाबाद में आयोजित इस्फात दावत में शिरकत की है। इस मुलाकात में खास बात यह रही है कि यह पहला मौका है जब मरियम और बिलावल के बीच आमने सामने की मुलाकात है। इस मुलाकात के दौरान बिलावल और मरियम एक दूसरे के प्रति काफी गर्मजोशी दिखाई दी है। मरियम के साथ एमएलपीएन नेता और पाकिस्तान के पूर्व प्रधानमंत्री शाहिद खाकान अब्बासी भी बिलावल से मिलने पहुंचे। आपको बता दें कि बिलावल की दिवंगत मां बेनजीर भुट्टो और मरियम के पिता नवाज शरीफ एक दूसरे के धुर विरोधी रहे हैं। हालांकि दोनों ने परवेज मुशर्रफ के सैन्य शासन के विरोध में हाथ मिला लिए थे। इस इस्तीफा के बाद अवामी नेशनल पार्टी के नेता अफसान वली और पुस्तखात मिल्की अवामी पार्टी के अध्यक्ष महमूद खान अचकई समेत कई विपक्षी नेताओं ने हिस्सा लिया है। आपको बता दें कि मरियम खान ने अपने ट्विटर हैंडल से ट्वीट करके कहा है कि बिलावल को उनकी मेजबानी के लिए शुक्रिया अदा करता हूं। साथ ही उन्होंने उम्मीद जताई है कि दोनों नेताओं के बीच की यह बैठक पाकिस्तान की जनता की आवाज बनेगी। पाकिस्तान की वर्तमान सरकार का जिक्र किया मरियम ने खराब आर्थिक हालात को भी जिक्र किया।
गौरतलब
है कि पाकिस्तान के प्रधानमंत्री इमरान खान के नेतृत्व में पाकिस्तान इन दिनों गंभीर आर्थिक संकट से जूझ रहा है और देश में महंगाई जबरदस्त तरीके से बढ़ रही है। माना जा रहा है कि आने वाले दिनों में शरीफ और भुट्टे एक दूसरे के साथ मिलकर के इमरान सरकार के लिए मुसीबतें पैदा कर सकते हैं। दोस्तों, यदि अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद घंटी बटन को जरूर से दबा दें ताकि हम जो भी वीडियो डालें आप तक पहुंचती रहे। जी हाँ दोस्तों, अगली बड़ी खबर, घट सकता है आपका डीटीएच बिल, नए टैरिफ की तैयारी। जी हाँ दोस्तों, कुछ समय पहले से डीटीएच सेक्टर में जुड़ी ऐसी खबर आपको लगातार मिल रही होगी जिसमें कहा जा रहा है कि अब डीटीएच का बिल कम हो गया है, ट्राई का नया नियम लागू हो चुका है और अब चैनल के हिसाब से लोग पैसे दे रहे हैं। हालांकि ताजा रिपोर्ट यह है कि डीटीएच का बिल पहले से कम हो सकता है। ईटी के एक रिपोर्ट के मुताबिक telecom and broadcasting regulatory and consultant paper जारी करके यह तैयारी किया गया है, जिसका मकसद केवल और केवल डीटीएच बिल को कंज्यूमर के लिए कम करना है। इतना ही नहीं, ये बात भी मानी गई है कि जारी की गई नई प्रोसेसिंग पॉलिसी प्लान के तहत यूजर्स के लिए अफोर्डेबल नहीं हो पाया है।
ट्राई द्वारा
ईटी के रिपोर्ट के एक ऑफिशियल के हवाले से कहा गया है कि ब्रॉडकास्टिंग के टैरिफ कम करने के लिए कंसल्टेंट पेपर पर काम चल रहा है। इसके लिए यह देखना होगा कि किस तरीके से मैकेनिज्म अपनाना होगा। आपको बता दें कि फिलहाल इस रिपोर्ट में यह साफ नहीं हो रहा है कि कोई नया नियम आएगा या फिर मौजूदा नियम में कुछ बदलाव किए जाएंगे। कुछ बड़े ब्रॉडकास्ट का ये मानना है कि ट्राई उसके टैरिफिक में बदलाव करने का अधिकार नहीं है। हालांकि ऑफिशियल का कहना है कि रेगुलेटर के पास हमेशा से उसका अधिकार है, लेकिन इससे पहले तक उसे अपने मार्केट पर ही छोड़ा रखा होना। आपको बता दें कि नए नियम के बाद कोई भी चैनल उन्नीस रुपए से ज्यादा चार्ज नहीं कर सकता है। जो बकेट के पार्ट है। नए नियम के बाद यह कुछ यूजर्स का कहना है कि उनका बिल कम हुआ है, जबकि कुछ डीटीएच कंज्यूमर्स का कहना है कि इससे कोई फायदा नहीं हुआ है और टैरिफिक भी और बढ़ गया है। जी हाँ दोस्तों, अगली बड़ी खबर है, नतीजों से पहले चंद्रबाबू नायडू की चुनाव आयोग की चेतावनी। जी हाँ दोस्तों, चंद्रबाबू नायडू ने एग्जिट पोल आने के बाद वीवीपैट का राग फिर से छेड़ दिया है। तेलुगु देशम पार्टी के अध्यक्ष चंद्रबाबू नायडू ने इलेक्शन कमीशन से यह मांग की है कि लोकसभा चुनाव में इस्तेमाल हुए वीवीपैट का पचास फीसदी हिस्सा का मिलान किया जाए। चंद्रबाबू नायडू ने इलेक्शन कमीशन से यह मांग की है कि हर लोकसभा क्षेत्र में पचास फीसदी वीवीपैट की पर्चियों का मतगणना की जाए। आपको बता दें कि चंद्रबाबू नायडू ने चुनाव आयोग पर आरोप लगाया है कि इलेक्शन कमीशन ने BJP को चुनाव से फायदा पहुंचाया है। उन्होंने कहा है कि अगर इलेक्शन कमीशन हमारी मांग नहीं मानता है तो हम इसका विरोध करेंगे।